दोस्तो एक सवाल जो दिल की धड़कने तेज कर देता है अगर इंडिया और पाकिस्तान के बिच निकलियर वार छिट जाए तो क्या होगा मिसाइल्स का खेल या निकलियर विंटर का अंधेरा क्या या दुनिया खतम कर देगा तो अपनी कुर्सी की पेटी भान लो महसम विगर ने आला है इंडिया और पाकिस्तान दो निकलियर पावर्स तीन सो से ज़्यादा वारेड के साथ एक छोटी से बुल कस्मीर में कॉन्फलिक्ट गॉर्डर पर गोली या गलत इंटेलिजन्स और यहवार सुरू हो सकता है लेकिन यह सिर्फ सहरो का ने पूरी दुनिया का विनास है क्या अगनी 5 और साहिन 3 का मुकाबला यह वार जीत सकता है यह निकलियर मिंटर सब कुछ खा जाएगा सस्पेंस यह है कौन बाला एश्टेट लेगा और अगर यह वार सुरू हुआ तो क्या कोई बचेगा चलिए दोनों के हाथियारों का मुकाबला देखें इंडिया का अगनी 5 एक इंटर कॉंटिनेंटल बेलेश्टिक मिसाइल जो 5000 से 8000 किलोमीटर के रेंज के साथ चाइना के दूर के सहरों तक मार सकता है पूरी दुनिया की एयर डिफेंस भी लगा दिया जाए फिर भी इसे नहीं रोका जा सकता क्योंकि इसका स्पीड मैक 24 यानि आवाज से भी 24 गुना ज्यादा है इसका M.I.R.B. टेक एक ही मिसाइल मल्टीपल टार्गेट्स तबाह कर सकता है एक मिसाइल दस वारेट्स और पाकिस्तान का दस सहर एक जटके में खत्म और पाकिस्तान का साहिन प्री रेंज 2750 किलोमीटर और स्पीड 12 मैक के आज़ पास इसे रोकना भारत के किसी भी या डिफेंस के लिए बहुत बड़ी चैलेंज हो सकती है इंडिया के strategic target जैसे दिली, मुंबई, कुलकत्ता और यहां तक अंडमान तक यहां निताना बना सकता है इंडिया के पास 160 से 180 वारेट, पाकिस्तान के पास 170 लेकिन यह numbers का खेल नहीं, यह firestorms का अंगाज है जब अगनी 5 और साहिन 3 अपना काम करते हैं, सहर जल उठते हैं जब एक निकलियर बंप बिरता है, तो क्या होता है? सबसे पल एक blending flash, आखों के लिए एक अंतिन चमक, फिर सौक वेक, बिल्डिंग हवा में उठ जाते हैं और अगर coordinated strike हो, तो मुंबई, एहमताबाद, गैंगलोरो भी आस बन जाएंगे radiation का दूसरा पलू, 3rd degree burns, internal bleeding, long term cancer और सबसे बढ़कर slow painful death और यह सिर्फ पहला दिन होगा उसके बाद firestorms, billions of tons of smoke, एस्टार्टो एस्पेर में भेजते हैं, जो सूरज की रौस्वी को रोकता है scientist कहते हैं, इंडिया पाकिस्तान वार में 50-100 वारेट भी nuclear winter ला सकता है global temperature 1-2 degree Celsius गिर सकता है, South Asia में तो 5 degree Celsius तक, मांसून खत्म, crops fill, wheat, rice, mage की पैदवार 20-30% कम हिरोसिमा के survivor ने तबाही देखी, लेकिन यह उससे भी बड़ा होगा, क्या यह सिर्फ South Asia तक रुकेगा, यह पूरी दुनिया को खा जाएगा nuclear winter 10-20 साल तक चल सकता है, ozone layer 25% खाप, UV rays से aspen cancer और crop damage, दुनिया भर में food production 30% गिरता है और 1-2 billion लोग भूख से मर सकते हैं, इंडिया और पकिस्तान के 2 billion लोग सबसे पहले मरेंगे, लेकिन अमेरिका, यूरोप, अफिका कोई नहीं बचेगा economy पूर जाएगी, प्रेड रूप जाएगा, और South Asia एक graveyard बन जाएगा, लेकिन क्या, इससे कोई जीत सकता है, या फिर यह वार्ग सिर्फ एक room stay machine है साइद इंडिया का advanced air defense system जैसे S-400 और प्रित भी कुछ सहरों को पकिस्तान के लिट में बचा पाएँ, लेकिन निकलियर विंटर को कोई नहीं रोख सकता, बचास से सो मिलियन लोग पहले दिन मरेंगे, बिलियन्स बाद में, लेकिन एक रास्ता है, डिप्लोमैसी, इंडिय कि नोफस्ट हूज और पकिस्तान की deterrence strategy के बावजूत इस टॉल्क ही इससे रोख सकता है, हिरोसिमा से हमने सीखा निकलियर वार का कोई जीत नहीं, आज भी वहाँ बच्चे अपाहिज पैदा होते हैं, तो क्या हम इसे रोख पहेंगे या यह nightmare हकिकत बनेगा, तो असली क्या हम सांती चाहेंगे या तबाही, कि यहीं है सच्चाई, निकलियर वार और उसका निकलियर विंटर से कोई नहीं जीत सकता, अगनी फाइब हो या साहींत्री, या सिर्फ तबाही भू पर अंधेरा लाएंगे, हिरोसिमा से लेकर आज तक एक ही पैगाम मिला, जंग नह इंसानियत चुनो, मैं जानता हूँ, आज हम सब का दिल गुस्य से बरा है, हर हिंदुस्तानी चाहता है, पहल गाम हमला का बदला, और वो बदला जरूर लिया जाएगा, हमारी सेना हर आंसु का हिसाब लेगी, लेकिन अगर यह जन निकलियर वार में बदल गए, तो नुक और इस वीडियो को सेर करें, ताकि हर को जागरू को जय हिंद, जय भारत मिलते हैं अगले वीडियो में